Hello guys, welcome back to our YouTube channel. मेरा नाम है विक्की। आज का ये जो व्लॉग होने वाला है ये होने वाला है मेरे बैक पैकिंग के ऊपर, जिसमें कि मैं अपने केदारकंठा ट्रिप में जो भी एक्सेसरीज, जो भी क्लोथिंग, जो भी सामान लेके जाने वाला हूँ वो सारा मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। तो अगर आप भी केदारकंठा ट्रिप पर जाने वाले हैं तो आप मेरी इस वीडियो से आइडिया ले सकते हैं कि किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ने वाली है हमारे इस केदारकंठा ट्रैक के लिए। तो हम ये ट्रिप पे निकल रहे हैं नवंबर के एंड में, यानी कि आज 22 तारीख है, 22 नवंबर, और 23 नवंबर को हम दिल्ली से Uttarakhand के लिए निकल जाएंगे। तो ये जो हमारी जर्नी है ये Road Trip होने वाली है, जिसमें कि हम बाइक से जाने वाले हैं। तो आपको अगर राइडिंग की वीडियोस देखना या ट्रैकिंग, ट्रैवलिंग, कैंपिंग वीडियोस देखना पसंद है तो आप ज़रूर इस वीडियो को देखना। तो अभी फ़िलहाल बात कर लेते हैं कि मैं क्या-क्या अपने साथ सामान लेके जाने वाला हूँ, क्योंकि ठंड का भी बहुत ज़्यादा टाइम है, नवंबर का महीना है, मतलब नवंबर एंड हो चुका है तो मान लो दिसंबर का महीना आ चुका है, तो वहाँ पर हो सकता है हमें स्नोफॉल भी मिले। तो उसके लिए क्या-क्या मेरी तरफ से प्रिपरेशन है आ, ये मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो अभी मैंने अपना सारा सामान यहाँ पर रख लिया, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये सारा सामान आप देख रहे हो, ये मेरा अकेले का है, और इस सामान को मैं अभी आपको एक एक करके दिखाता हूँ कि मेरे को कहाँ कहाँ किस सामान की ज़रूरत पड़ने वाली है, है ना। तो आप बने रहिएगा इस वीडियो में। ओके, तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये है winter trek. तो आपको अगर केदारकंठा ट्रैक के बारे में अगर आपने सुना है तो आपको पता ही होगा कि ये विंटर और स्नो ट्रैक के वजह से ज़्यादा फेमस है, है ना। और यहाँ पे ठंड में लोग ज़्यादा ज़्यादा जाना पसंद करते हैं। अगर बिल्कुल एकदम स्नोफॉल चाहिए बहुत ज़्यादा ही तो फिर वो दिसंबर जनवरी के टाइम पे तो बहुत ज़्यादा पीक पे जाती है वो चीज़। तो अभी फ़िलहाल हम एक मॉडरेट मौसम में जा रहे हैं, नवंबर का एंड है, तो बिल्कुल क्या होता है जब ज़्यादा बर्फ़ होती है वहाँ पे तो कई बार समिट भी पूरा नहीं हो पाता है लोगों का, तो इसलिए हम नवंबर के एंड में जा रहे हैं। प्लस हमारी थैंक्स गिविंग की छुट्टियाँ भी है, तो एक लॉन्ग वीकेंड है 4 दिन का, तो इसलिए मैंने ये ट्रैक प्लान करा है। तो स्टार्ट कर लेते हैं कि मैं यहाँ से क्या पहन के जाने वाला हूँ, है ना। तो ठंड होगी बहुत ज़्यादा Uttarakhand में, तो यहाँ से जो मैं पहन के जाने वाला हूँ वो है ये तो थर्मल्स, ये तो बहुत मस्ट है, मतलब आप मान के चलो लेयरिंग तो हमें चाहिए ही चाहिए, प्लस एक नीचे से एक बेस लेयर बहुत ज़रूरी है जो हमारे शरीर की गर्मी है उसे बाहर ना जाने दे, है ना। तो उस चीज़ के लिए थर्मल्स हो गए जैसे कि मैं पहन के जाने वाला हूँ, और थ्रू आउट द जर्नी इसे मैं पहन के रखने वाला हूँ। ये जब कैंप साइड में हम रुकेंगे तब भी ज़रूरी है, प्लस ट्रैवल के दौरान भी, तो ये तो मैं पूरा टाइम पहन के रखने वाला हूँ। जो मैं पहन के जाऊँगा उसके ऊपर मैं ये राइडिंग थर्मल पहनूंगा, जो कि जब मैंने राइडिंग जैकेट ली थी उसी के साथ मैंने ये लिया था। तो प्रोटेक्शन के लिए जब राइडिंग करेंगे तो leg guard, riding jacket and ये ग्लव्स है, जो कि मेरी जैकेट भी राइनॉक्स की है और ये ग्लव्स भी राइनॉक्स की है। ये मेरे ट्रैकिंग बूट्स है, और जब हम ट्रैक पे जा रहे हैं तो भाई ट्रैकिंग शूज़ तो मस्ट है, क्योंकि अब स्नो वगैरह पड़ती है तो स्लिपरी भी हो जाते हैं रास्ते। तो ये मैंने डीकैथलॉन से लिया था।
जो कि मैं राइडिंग के दौरान भी यही शूज़ ही पहनता हूँ। इसके अलावा जब हम वहाँ पहुँच जाएंगे और हम जब अपना ट्रैक स्टार्ट कर देंगे तो क्या क्या चीज़ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है जो कि मैं लेके जा रहा हूँ अपने साथ। ये है कैचुआ की जैकेट जो कि मैंने डीकैथलॉन से ही ली थी और ये बहुत ही बढ़िया, मतलब माइनस टेन डिग्री तक ये चल जाती है। और मैंने वेदर फोरकास्ट में देखा तो केदारकंठा का जो टेम्परेचर रहने वाला है हमारी ट्रिप के दौरान वो माइनस सिक्स डिग्री तक जा सकता है, तो काफ़ी ज़्यादा ठंड होने वाली है। तो ये जैकेट, एक फ्लीज़ रख ली है क्योंकि जब हम कैंप साइड पे पहुंच जाते हैं और या जब हम ट्रैक कर रहे होते हैं तो हो सकता है कभी ज़्यादा मोटी जैकेट में गर्मी फील हो जाती है, है ना। तो ट्रैकिंग के दौरान ये फ्लीज़, ट्रैक के लिए टी शर्ट और ये हमारी ट्रैकिंग पैंट, जो कि मैंने सब ये ऑलमोस्ट मेरा साम, सारा सामान जो है वो डीकैथलॉन से मैंने परचेज़ किया हुआ है। जब हम कैंप साइड पे रुकते हैं तो वुलन सॉक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि हमारी बॉडी की जो हीट है वो बचा कर रखती है, क्योंकि कैंप साइड पे ये चीज़ बहुत ज़रूरी हो जाती है। जब हम सोते हैं तो उस टाइम पे हमारी जो बॉडी की हीट जो है वो सर के थ्रू, हाथों के थ्रू और पैरों के नीचे जो होते हैं तलवों के थ्रू हमारी हीट बाहर को जाती है। तो वो रोकने के लिए हम सर पे ये जो है टोपा पहनेंगे और ये वुलन सॉक्स हो गई, और हाथों में मैंने अभी ग्लव्स तो नहीं लिए हैं तो मैं सोच रहा हूँ अभी जाते हुए ग्लव्स ले लूँ। इसके अलावा दो से तीन पेयर्स हम सॉक्स रखेंगे अपने पास ताकि हम सॉक्स की भी लेयरिंग कर सकें, और अगर फॉर एग्जांपल किसी भी रीज़न से अगर सॉक्स भीग जाती है हमारे पास तो हमारे पास एक्स्ट्रा सॉक्स होने चाहिए। इसके अलावा कैप जो कि बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जब एकदम सनलाइट एकदम हमारे चेहरे पे पड़ती है तो टैनिंग वगैरह हो जाती है, प्लस आंखों की प्रोटेक्शन के लिए भी ये बंदाना हो गया जो कि ये स्कार्फ टाइप का है गले में राइडिंग के दौरान, और मफलर। इसके अलावा एक पॉन्चो जो कि अगर स्नो हो रही है या फिर बारिश वगैरह हो गई ट्रैक के दौरान तो हमारा ट्रैक कहीं पे बीच में रुके ना, क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत ही लिमिटेड है, तो हमको अपना ट्रैक जो है वो चार दिन के अंदर अंदर ही कंप्लीट करके वापस घर भी पहुंचना है। और एक पेयर जो है आपको सन ग्लासेस रखना बहुत ही मस्ट है अपनी आंखों की प्रोटेक्शन के लिए। तो ये मैंने आईवेयर लैब से मंगाए थे जो कि बड़े कूल है, तो ये मैं अपने साथ लेके जा रहा हूँ। इसके अलावा ये इस, इस वाले बैग में जो है मेरी सारी एक्सेसरीज जो भी टेंट में जो लाइट वगैरह चाहिए होती है और जो भी वीडियो बनाने के लिए मेरे को जिस चीज़ की ज़रूरत होगी वो सब यहाँ पर है। ये मेरा गोप्रो का बॉक्स हो गया और ये है क्विक ड्राई टाल है जो कि मैंने डीकैथलॉन से लिया था। इसकी खासियत ये है कि ये जल्दी सूख जाता है, तो इसको मतलब धूप की ज़रूरत ना भी हो, अगर इसमें हवा भी लगती रहे तो भी जल्दी सूखता है। ये सारा सामान जो भी आप देख रहे हो ये सारा सामान जाएगा इस वाले रक्सैक में, और मेरा जो कैमरा वाली एक्सेसरीज़ है वो जाएंगी इस छोटे वाले बैग में। ये जो सारा आगे पड़ा हुआ है ये है हमारा कैंपिंग के दौरान जो हम चीज़ें यूज़ करने वाले हैं, जैसे कि ये हो गया मैट जो कि हम अपने टेंट में बिछाएंगे। ये हो गया हमारा टेंट जो कि मैंने डीकैथलॉन से लिया था, टू परसेंट टेंट है ये, और बहुत ही बढ़िया काम करा है इसने। अगर आपने मेरे पिछले व्लॉग्स देखे होंगे तो केदारनाथ, त्रिउंड, हाँ इन दो ट्रैक्स पे मैंने इसे यूज़ करा है, और मैंने गांव में भी वीडियोस वगैरह बनाई थी इसकी, खेतों में वगैरह हमने टेंट लगाए थे।
इसके अलावा जो टेंट जो हम कैंपिंग के दौरान यूज़ करने वाले हैं, ये है हमारा स्लीपिंग बैग। तो मैं वहाँ से कुछ भी रेंट पे नहीं लेने वाला हूँ, मैं जो है अपनी खुद की सेल्फ कैंपिंग करने वाला हूँ। कुकिंग के लिए भी हमारे पास पूरा सामान है, जैसे कि ये छोटा मैंने स्टोव रखा हुआ है अपने पास, उसके अलावा ये भूटानी गैस हो गई है ना, जिससे कि हम खाना बनाएंगे। उसके साथ साथ हमारे पास यूटेंसिल्स भी है पूरे, तो ये पूरा सेट है हमारे पास जिसमें कि हम मैगी वगैरह सब कुछ बना सकते हैं। तो I think almost मैंने सारा सामान आपको बता दिया कि मैं क्या क्या लेके जाने वाला हूँ। इसके अलावा ट्रैक के दौरान क्या है कि हमें ना एनर्जी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, हमें खाना चाहिए होता है, है ना। तो क्विक रिफ्रेशमेंट्स के लिए मैंने चॉकलेट्स, काजू, चने वगैरह सब रख लिए हैं। तो ये पूरे चार दिन तक हमें एनर्जी प्रोवाइड करेंगे, ट्रैक के दौरान भी प्लस राइड के दौरान भी, क्योंकि अब कभी कभार टाइम नहीं मिलता है, हमें कहीं पे भूख लग जाए, और तो डाइट में भी कमी नहीं होनी चाहिए कोई। तो ये सब हमने ऑलरेडी लेके रखा हुआ है। इसके अलावा एक टॉयलेटरी पाउच भी बहुत ज़रूरी है, जिसमें कि आप अपने अंडर गारमेंट्स, अपना फेस वॉश, अपना ब्रश, जो भी आपके छोटा मोटा सामान होता है, है ना, आप अपना फर्स्ट एड किट इसमें रख सकते हैं। तो ये तो मस्ट है भाई। यही कुछ हमारा सामान है पूरा जो हम लेके जाने वाले हैं। आपको ये लग रहा होगा यार काफ़ी सारा सामान है, किस तरीके से होगा, मतलब इतना सामान आएगा कैसे इस बैग में। तो मैं आपको पैकिंग भी करके दिखा देता हूँ। तो ये हमारा हो गया रक्सैक। अब इसमें रखना कैसे है इसे, तो सबसे नीचे वाले डिपार्टमेंट में हम रखेंगे सबसे गुदगुदा और सबसे हल्की चीज़, तो वो है हमारे पास हमारी ये माइनस टेन डिग्री वाली, जो कि हमें ठंड से बचाने वाली है। इसको हम रखेंगे सबसे नीचे, इससे कि एक बैग में एक बैलेंस आ जाएगा। तो सबसे पहले तो हमारी जैकेट गई इसमें, उसके बाद अपना टेंट हम इस बैग के अंदर ही रखेंगे। ट्रैकिंग के दौरान पहनने वाले कपड़े, इसको भी हम रख देते हैं। ये हमारी सॉक्स जो हो गई है छोटे, हमारे छोटे वाले डिपार्टमेंट्स में आ गई, जो कि इजीली मैं इसे निकाल भी पाऊंगा। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हमने सारा सामान अपना इन दो बैग्स में पैक कर लिया है, एक छोटा वाला और एक बड़े वाले में। इसके अलावा ये जो बाकी अब जो बाहर सामान देख रहे हो, ये सारा मैं पहन के जाने वाला हूँ अपनी राइड के दौरान। ये स्लीपिंग बैग और ये जो एक आध सामान है, इसे मैं बाइक पे टंगाने वाला हूँ। ये मेरा एक जो है ये यूटेंसिल्स जो है, जो मेरे साथ में जाने वाले हैं, ये मैं उनके बैग में कैरी करा दूंगा। तो हमारे केदारकंठा ट्रिप की जो वीडियोज़ है वो आपको नेक्स्ट पार्ट में मिल जाएंगी। तो होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and take care.